हेलो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, बिल्कुल उसी टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं। हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में तकरीबन 2010 से लेकर के अब तक 2024 तक आरटीई के कुछ नियम लागू किए गए थे, जिसके तहत क्लास वन से लेकर के क्लास एट तक के जो भी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं हमारे cg board में, यानी छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के अंदर जितनी भी स्कूलें संचालित हैं, उन स्कूलों में जो बच्चे क्लास वन से क्लास एट तक पढ़ाई करते हैं, आप सबको पता है कि पिछले कई सालों से फेल करने का जो प्रावधान है वो हमारे यहाँ बिल्कुल भी नहीं है। यानी परीक्षा में अगर बच्चा कुछ ना भी लिखे, कोरा कागज़ भी छोड़ के आ जाए, तो भी हमारे यहाँ उस बच्चे को फेल नहीं किया जाता। ये आरटीई 2010, 1 अप्रैल 2010 से जो आरटीई का नियम था ये लागू किया गया था और अब है 2024, तकरीबन 14 साल हो गए और ये नियम लगातार चलता चला आ रहा है, जिसकी वजह से खामियाजा ये हुआ कि हमारे यहाँ का जो बच्चा है वो चाहे नाइन्थ का बच्चा हो, टेंथ का बच्चा हो, इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा हो, उसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल भी क्लियर नहीं होता। और आप सबको पता है, आप भी स्कूल में पढ़ते हैं, आपके जो आस पड़ोस के लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, आपके साथी हैं, आप सबको पता है कि एक बच्चा इमला भी नहीं लिख पाता। इमला बोलते हैं यानी अगर हम कोई चीज़ बोलें और आपको लिखना हो तो उसको भी आप सही तरीके से नहीं लिख पाएंगे। और इन सब के पीछे कारण यही है कि हमारी जो पढ़ाई का स्तर है वो गिर चुका है पूरी तरह से। जब बच्चा कुछ भी नहीं पढ़ता, किसी भी योग्य नहीं है, उसको लिखना पढ़ना तक नहीं आता, जोड़ना घटाना तो बहुत दूर की बात है। इसके बावजूद हमारे यहाँ ऐसे बच्चों को प्रमोट किया जाता है अगली कक्षा में। और टीचर भी अब आदी हो गए हैं। सर, प्राइवेट स्कूल में तो चलो कुछ ना कुछ पढ़ाई होती है, लेकिन जो सरकारी स्कूल है वहाँ के मास्टर तो बिल्कुल निसंकोच, स्कूल आए ना आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पढ़ाएं ना पढ़ाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनको पता है गवर्नमेंट का ही नियम है कि 8वीं तक किसी भी बच्चे को रोकना नहीं है, यानी सीधा पास कर देना है, बच्चा कुछ लिखे या ना लिखे, और उसमें किसी शिक्षक से कोई पूछताछ भी नहीं होनी है, क्योंकि गवर्नमेंट का ही नियम है। अभी तक तो ये होता था कि अगर बच्चा किसी कक्षा में फेल हो गया या किसी क्लास का रिज़ल्ट एक पर्टिकुलर परसेंटेज से कम आया, यानी रिज़ल्ट ख़राब हुआ, तो फिर जांच कमेटी बैठ जाती थी और उस स्कूल के प्राचार्य, जो भी सब्जेक्ट के टीचर हैं, सबके ऊपर फिर कार्रवाई होना शुरू हो जाती थी। यानी प्रेशर गवर्नमेंट बनाती थी, बोर्ड बनाती थी, और इसके कारण से पढ़ाई का लेवल थोड़ा सा अच्छा होता था। लेकिन अब चूंकि पहली से 8वीं तक की कक्षाओं में पास कर देने का प्रावधान है, फेल बिल्कुल भी नहीं किया जाता, तो इससे अब शिक्षक को भी खुली छुट्टी मिल गई है, बच्चा पढ़े ना पढ़े क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि किसी को पूछना तो है नहीं। लेकिन अब जो है नियम बदलने वाले हैं। जी हाँ, आपने जो थंबनेल में देखा है और आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, मैं भास्कर दैनिक भास्कर की एक कटिंग आपको दिखा रहा हूँ, ये अभी का ही है। आप दैनिक भास्कर के ऐप में भी जा कर के इस खबर को पढ़ सकते हैं और कटिंग में मैं आपको दिखा ही रहा हूँ और अपने Telegram चैनल पर भी इसको दे देंगे, वहाँ से भी आप इसको पढ़ सकते हैं। अब नियम बदलने वाले हैं। हमारे जो छत्तीसगढ़ के फ़िलहाल में अभी मंत्री हैं मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी, उन्होंने बाकायदा शिक्षा विभाग की एक मीटिंग ली है और जिसमें शिक्षा की गुणवत्ता के प्रति जो है थोड़ा सा रुझान अपना जताया है और चिंता व्यक्त की है कि भैया हमारे यहाँ नौवीं में पढ़ने वाला बच्चा और दसवीं में पढ़ने वाले बच्चे की हालत ये है कि वो बिना देखे कोई चीज़ लिख नहीं सकता, देख के भी सही नहीं लिख सकता, जोड़ना घटाना उससे नहीं बनता। तो इसका कारण ये समझ में आया मीटिंग के दौरान कि भैया हमारा जो बेसिक लेवल है, बेस है, कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक, जिसमें हम हर बच्चे को पास करते चले आ रहे हैं, कमी यहाँ पर है। इस वजह से अब इसको संशोधन किया जाएगा और अब से कक्षा पाँचवीं और कक्षा आठवीं जिस तरह से पहले बोर्ड परीक्षा हुआ करती थी, आप लोग अभी नए नए होंगे, आपको पता नहीं होगा। हम लोग जब पढ़ते थे तो हमने कक्षा पाँचवीं भी बोर्ड परीक्षा दी है छत्तीसगढ़ बोर्ड की, और आठवीं भी बोर्ड परीक्षा होती थी, वो भी बोर्ड परीक्षा दिया है। वही नियम दोबारा से लागू होने वाले हैं, समझ रहे हैं। तो कक्षा पाँचवीं भी अब नेक्स्ट सेशन से बोर्ड परीक्षा हो जाएगी और कक्षा आठवीं भी नेक्स्ट सेशन से बोर्ड परीक्षा हो जाएगी, जैसे अभी आप दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं देते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से बोर्ड परीक्षाएं होंगी पाँचवीं और आठवीं की। या बोर्ड परीक्षा अगर नहीं भी होती है तो लोकल बोर्ड उसको बनाया जाएगा। लोकल बोर्ड का कॉन्सेप्ट अलग ही है, उसको कभी हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये लोकल लेवल पर जो है, या ऐसे समझिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, जिला लेवल पर इस बोर्ड को संचालित किया जाएगा। ज़्यादा अभी रुझान यही है कि जिस तरह से दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं होती हैं, उसी प्रकार से पाँचवीं और आठवीं की भी बोर्ड परीक्षाएं होंगी। और बोर्ड परीक्षा होने का ये मतलब है कि अब अगर बच्चा नहीं लिखता तो उसको सीधा फेल किया जाएगा, यानी पास करने वाला जो सिस्टम है वो ख़त्म हो जाएगा। जी हाँ, यहाँ आप देख सकते हैं, मैं ज़्यादा डिटेल में एक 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 लाइन को पढ़ के नहीं बताऊंगा। इसका जो सारांश था, समरी था, वो मैंने आपको बता दिया। इसको मैं भेज दूंगा Telegram चैनल पर, आप आराम से उसको पढ़ लीजिएगा। WhatsApp Channel पर भी आपको ये मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो हमारा जो पुराना नियम था आरटी एक अप्रैल जो 2010 से लागू हुआ था, अभी तक चल रहा है कि आठवीं कक्षा तक आ, सभी विद्यार्थियों को पास करने का प्रावधान था, उसको अब चेंज किया जाएगा। और अब जो हमारा नया नियम है आरटी का 2019 का, उसको जो भी मीटिंग में शिक्षकों की नियुक्ति की गई है या स्कूल शिक्षा विभाग की तरफ से जिन शिक्षकों को नियुक्त किया गया है, वो बाकायदा अब इस आरटी संशोधन 2019 के नियम का अध्ययन कर रहे हैं और दूसरे राज्यों के भी नियमों का अध्ययन कर रहे हैं और उसके हिसाब से फिर रणनीति बनाई जाएगी, नियम बनाए जाएंगे। और नियम यही होना है कि अब बोर्ड परीक्षाएं होंगी पाँचवीं और आठवीं की। तो आप भी तैयार हो जाइए। हालांकि अब आप आपको तो पाँचवीं आठवीं नहीं पढ़ना है क्योंकि अब हायर स्कूल के कैंडिडेट्स हैं, लेकिन इस वीडियो को आपको अपने जूनियर्स के साथ अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर सर्कुलेट करना है ताकि सभी को ये पता चले कि भैया अगले सत्र से यानी 2025 से पाँचवीं और आठवीं भी बोर्ड परीक्षा होने वाली है।
और ये सभी शिक्षकों की डिमांड पर है, स्कूल शिक्षा विभाग के ही डिमांड पर ये सब कुछ किया जा रहा है। ऐसा नहीं कि हमारे और आपके कहने से। स्कूल शिक्षा विभाग और सभी शिक्षकों ने बाकायदा सीएम को पत्र लिख करके अवगत कराया कि भैया हमारा जो स्कूल का सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, ये पूरी तरह से खोखला हो चुका है, पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। हमारे नौवीं दसवीं के बच्चे को पढ़ना लिखना नहीं आता तो वो बोर्ड परीक्षा में किस तरह से अपीयरेंस दे पाएगा और अच्छा नॉलेज गेन कर पाएगा। हमारे यहाँ तो ये हाल रहता कि अगर कोई बच्चा 5वीं पढ़ रहा है तो उसके नॉलेज का लेवल ये है कि कोई पहली बच-, पहली का अगर कोई बच्चा है अच्छे विद्या, अच्छे विद्यालय का, उसका नॉलेज आप कंपेयर कर लीजिए हमारे यहाँ के 5वीं के बच्चे के नॉलेज के साथ, पहली दूसरी के बच्चे का नॉलेज, और हमारे यहाँ जो 8वीं कक्षा पढ़ रहा है उसका ज्ञान आप कंपेयर कर लीजिए चौथी पाँचवीं के बच्चे के ज्ञान के साथ। ये स्थिति है, बच्चे को लिखना और पढ़ना भी नहीं आता। इस वजह से अब सीएम ने जो है थोड़ा सा संज्ञान लिया है और 5वीं और 8वीं को अब बोर्ड परीक्षा करने की जो है संभावना जताई जा रही है। अगले सेशन से 5वीं और 8वीं बोर्ड हो जाएंगी। तो अब आपको बाकायदा अच्छे से पढ़ाई करना है, क्योंकि अब आप अगर पढ़ाई नहीं करेंगे तो भैया फेल करने के प्रावधान आने वाले हैं, अब पास नहीं किया जाएगा। इसलिए पढ़ाई करना शुरू करिए। और पढ़ाई से याद आए कि भैया आप हमारे Genius Academy ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे साथ अपनी शिक्षा को जो है निरंतर जारी रख सकते हैं और अच्छी क्वालिटी में अपनी पढ़ाई को पूरी कर सकते हैं। तो आज ही डाउनलोड करिए Genius Academy ऐप और इनरोल हो जाइए किसी भी कोर्स में। क्लास टेंथ से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के कोर्सेज अवेलेबल हैं और हमारे साथ अपनी तैयारी कीजिए। तो wish you all the best. इसी तरह के न्यूज़ के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। मिलते हैं अपन अगली वीडियो में किसी अगले अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।